आज का हमारा टॉपिक है sensory organ in branchiostoma, branchiostoma के संवेदी अंग। तो पिछले लेक्चर में मैंने बोला था कि जब हम सेंसरी ऑर्गन पढ़ेंगे तो यही डायग्राम, जो नर्वस सिस्टम का जो डायग्राम है वही हमारे वापस काम में आने वाला है, क्योंकि इसमें लगभग सभी सेंसरी ऑर्गन प्रेजेंट रहते हैं। जैसे लेटरल ओसिलाई है, इनफंडिबुलर ऑर्गन है, एंटीरियर पिगमेंट स्पॉट है, कोलिकर्स की बीट है, लगभग सेंसरी ऑर्गन इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं। <clears throat> तो सबसे पहले हम देखते हैं लेटरल ओसिलाई। सबसे पहला जो सेंसरी ऑर्गन है वो है लेटरल ओसिलाई। ये जो लेटरल ओसिलाई है इसे आंखें भी बोलती हैं, आई की तरह काम करता है और ये नर्व कॉर्ड के मिड लेटरल साइड में प्रेजेंट होता है। नर्व कॉर्ड जो रहती है उसके मिड लेटरल साइड में ये पाया जाता है। ये जो होते हैं ये फोटो सेंसिटिव और फोटो <clears throat> रिसेप्टर होते हैं। फोटो सेंसिटिव और फोटो रिसेप्टर ऑर्गन होते हैं, प्रकाश संवेदी और प्रकाश ग्राही अंग होते हैं। जब इसका इंटरनल स्ट्रक्चर देखेंगे, आंतरिक इसकी संरचना देखेंगे तो इस प्रकार से हमें दिखेगा। ये इसमें दो कोशिकाएं पाई जाती है, दो कोशिकाएं इसके अंदर प्रेजेंट रहती है। ऊपर की तरफ में पिगमेंट कोशिका रहती है और नीचे की तरफ में फोटो सेंसिटिव सेल होती है। जो पिगमेंट कोशिका होती है उसे मेलेनोसाइट भी कहते हैं। इसके अंदर एक न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है। फोटो सेंसिटिव सेल के अंदर भी एक न्यूक्लियस पाया जाता है। दोनों सेल्स के बीच में, पिगमेंट सेल और फोटो सेंसिटिव सेल, दोनों सेल्स के बीच में रेखित पेशियां पाई जाती है। इस तरह से रेखित पेशियां पाई जाती है। जो फोटो सेंसिटिव सेल का जो बॉर्डर होता है उसके ऊपर ये रेखित पेशियां प्रेजेंट होती है। नीचे के भाग में, इसके नीचे के भाग में एक नर्व फाइबर होता है। ये जो नर्व फाइबर होता है ये सेरिब्रल वेसाइकल से जाकर जुड़ता है। ये नर्व फाइबर सेरिब्रल वेसाइकल से जुड़ता है। इसके अंदर ब्रेन नहीं पाया जाता। जो ब्रेन के होता है उसके अंदर ब्रेन नहीं पाया जाता। ब्रेन का काम कौन करता है? सेरिब्रल वेसाइकल करता है। तो ये जो नर्व फाइबर है ये सेरिब्रल वेसाइकल से जाकर जुड़ता है। अब ये जो आईज होती हैं, ये जो आई होती है देखने का काम करती है। जब जंतु बिल बनाता है या फिर रेंग कर चलता है उस टाइम में ये लाइट को परसीव करने का काम करती है। उस समय लाइट को परसीव करने का काम कौन करेगा? लेटरल ओसिलाई करती है। तो ये तो था लेटरल ओसिलाई की स्ट्रक्चर। उसके बाद में दूसरा जो पिगमेंट स्पॉट होता है या दूसरा जो सेंसरी ऑर्गन होता है उसे हम बोलते हैं सेरिब्रल आई। ये सेरिब्रल आई भी बोलते हैं इसे, एंटीरियर पिगमेंट स्पॉट भी बोलते हैं। ये जो सेरिब्रल आई होता है ये सेंट्रल कैनाल के, जो सेंट्रल कैनाल होती है नर्व कॉर्ड में, उस सेंट्रल कैनाल के आगे के भाग में प्रेजेंट रहता है। सेंट्रल कैनाल के आगे के भाग में पाया जाता है। कप के जैसी रचना होती है, कप के जैसी इसकी स्ट्रक्चर होती है, कप के जैसी इसकी संरचना होती है। सेंट्रल कैनाल के आगे के भाग में पाया जाता है। ये फोटो रिसेप्टर ऑर्गन नहीं होता है, फोटो सेंसिटिव ऑर्गन नहीं होता है, प्रकाश के प्रति संवेदी अंग नहीं होता है। ये क्या काम करता है, जब आगे से लाइट आती है, आगे से लाइट आती है तो ये पीछे वाला जो लेटरल ओसिलाई प्रेजेंट रहता है उसको बचाने का काम करता है। उसको क्या करता है? बचाने का काम करता है, थर्मो रिसेप्टर का काम करता है। ये क्या काम करेगा? थर्मो रिसेप्टर का काम करता है। आगे की तरफ से जो लाइट आती है तो ये लेटरल ओसिलाई को उस लाइट से बचाने का काम करता है, थर्मो रिसेप्टर ऑर्गन होता है।
इसके अंदर लेंस नहीं पाया जाता, लेंस इसके अंदर एब्सेंट होता है, लेंस नहीं पाया जाता, लेंस नहीं पाया जाता, इसके लिए फोटोसेंसिटिव ऑर्गन नहीं होते हैं, फोटोसेंसिटिव ऑर्गन नहीं होते हैं। तीसरा जो, तीसरा जो है सेंसरी ऑर्गन उसे हम बोलते हैं इन्फंडिबुलर ऑर्गन। ये यहाँ पे इन्फंडिबुलर ऑर्गन को दिखाया हुआ है। ये जो इन्फंडिबुलर ऑर्गन होता है, ऐसा माना जाता है कि जो वर्टिब्रेट के ब्रेन में पाया जाने वाला इन्फंडिबुलर ऑर्गन होता है, वर्टिब्रेट्स के ब्रेन में पाए जाने वाला जो इन्फंडिबुलर ऑर्गन होता है उसके इस होमोलोगस होता है, उसके जैसा ये समजात अंग होता है, तो इसे क्या बोलते हैं, इन्फंडिबुलर ऑर्गन बोलते हैं, इन्फंडिबुलर ऑर्गन बोलते हैं इसको। और ये <clears throat> cerebral vesicle यहाँ पे प्रेजेंट रहता है, सेरिब्रल वेसाइकल के बिल्कुल वेंट्रल साइड में पाया जाता है और सीलिएटेड ऑर्गन होता है, सीलिएटेड एपिथेलियम का ये बना हुआ रहता है, सीलिएटेड ऑर्गन होता है। ये सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड का प्रेशर नापने का काम करता है। क्या काम करेगा, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड यहाँ पे प्रेजेंट रहता है। सेंट्रल कैनाल के अंदर क्या होता है, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड भरा हुआ रहता है। तो ये क्या काम करता है इन्फंडिबुलर ऑर्गन, उस फ्लूइड का प्रेशर नापने का काम करता है। इसका काम इतना ही होता है कि सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड का प्रेशर नापता है ये। तो ये तो था तीसरा सेंसरी ऑर्गन। फोर्थ जो सेंसरी, सेंसरी ऑर्गन होता है वो कहलाता है कोलिकर्स की पिट, कोलिकर्स पिट बोलते हैं। ये जो कोलिकर्स पिट होती है यहाँ पे प्रेजेंट होती है। ये एक्टोडर्मल, एक्टोडर्मल एपिथेलियल का बना होता है। कोलिकर्स पिट किसका बना होता है, एक्टोडर्मल एपिथेलियल का बना हुआ होता है और नर्व कॉर्ड के आगे के भाग में ऊपर की तरफ पाया जाता है। नर्व कॉर्ड का जो आगे का भाग रहता है उसमें ऊपर की तरफ ये प्रेजेंट होता है। इसमें एक गड्ढा पाया जाता है, इसलिए इसे क्या बोलते हैं, कोलिकर्स की पिट बोलते हैं। इसमें एक गड्ढे जैसी रचना होती है जिसे कोलिकर्स की पिट कहते हैं। लार्वा के अंदर जब लार्वा में जो न्यूरोपोर होता है, एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर लार्वा में न्यूरोपोर होता है। लार्वा जो होता है, लार्वा के अंदर एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर न्यूरोपोर पाया जाता है। ये जो न्यूरोपोर होता है ये नर्व ट्यूब में कन्वर्ट हो जाता है। जो न्यूरोपोर होता है वो नर्व ट्यूब के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और न्यूरोपोर का जो अवशेष बचता है, न्यूरोपोर का जो शेष भाग होता है उसे ही हम क्या कहते हैं, कोलिकर्स की पिट बोलते हैं। क्या बोलेंगे, कोलिकर्स की पिट बोलते हैं। लार्वा में न्यूरोपोर पाया जाता है। न्यूरोपोर का जो अवशेष रहता है, न्यूरोपोर का जो अवशेष होता है वो जब बच जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, कोलिकर्स की पिट बोलते हैं। एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर, लार्वा में एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर न्यूरोपोर पाया जाता है। जो न्यूरोपोर होता है उसी से नर्व कॉर्ड का फॉर्मेशन होता है, नर्व कॉर्ड उसी से बनती है, तो उसका जो अवशेष बच जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, कोलिकर्स की पिट बोलते हैं। ये ज-, ये जो है ये ओल्फैक्टरी ऑर्गन होता है, सूंघने का काम करता है, घ्राण संवेदी अंग बोलते हैं इसको, सूंघने का काम करता है, ओल्फैक्टरी ऑर्गन होता है। अगला जो सेंसरी ऑर्गन है उसे हम बोलते हैं हैशचेक पिट। हैशचेक पिट को हमने, जब हमने इसका पढ़ा था उत्सर्जन तंत्र जब पढ़ा था, या जब हम ओरल हुड को पढ़ते हैं, शुरू शुरू में जब हमने ब्रैंकियोस्टोमा का डायग्राम जब पढ़ा था, उसमें हमने देखा था किसको, हैशचेक ग्रूव को। ये जो हैशचेक ग्रूव होती है ये कहाँ प्रेजेंट होती है, ओरल हुड के ऊपर, ओरल हुड के ऊपर प्रेजेंट होती है। हैशचेक ग्रूव कहाँ पर जाती है, ओरल हुड के ऊपर एक ग्रूव या खांच जैसी रचना होती है जिसे हैशचेक पिट कहते हैं, हैशचेक ग्रूव या हैशचेक पिट कहते हैं। इस पर सिलेटेड एपिथेलियम होती है। क्या होती है, सिलेटेड एपिथेलियम पाई जाती है। ये जो होती है वो सेंसरी ऑर्गन का काम करती है। हैशचेक ग्रूव जो होती है वो सेंसरी ऑर्गन का काम करती है। ब्रैंकियोस्टोमा में जब शुरू में हम इसका जनरल कैरेक्टर्स पढ़ते हैं तो उस टाइम ओरल हुड वगैरह व्हीलम, व्हीलर दिखाते हैं, बकल सीरीज हम दिखाते हैं। उस टाइम पे हमने बताया था कि हैशचेक जो ग्रूव होती है वो कहाँ प्रेजेंट होती है, ओरल हुड के ऊपर की तरफ में पाई जाती है, ओरल हुड के ऊपर की तरफ में पाई जाती है, सेंसरी ऑर्गन होती है। अगला जो सेंसरी ऑर्गन है वो कहलाता है सेंसरी सेल या पेपिली बोलते हैं, सेंसरी सेल या पेपिली। ओरल सिली और जो व्हीलर टेंटेकल्स होते हैं उसके अंदर ये ज्यादातर पाए जाते हैं। सेंसरी सेल या जो पेपिली होती है वो कहाँ प्रेजेंट रहते हैं, ओरल सीरी या व्हीलर टेंटेकल्स में ज्यादातर पाए जाते हैं। नॉर्मली ये बॉडी की एपिडर्मिस जो होती है उसके अंदर फैले हुए रहते हैं और ये कीमो रिसेप्टर होते हैं, कीमो रिसेप्टर और टेक्टाइल्स ऑर्गन होते हैं, उनकी तरह काम करते हैं। कीमो रिसेप्टर या टेक्टाइल्स ऑर्गन की तरह ये काम करते हैं। लास्ट का जो सेंसरी ऑर्गन है उसे हम बोलते हैं free nerve endings, free nerve ending. ये जो फ्री नर्व एंडिंग होती है ये मसल्स में पाई जाने वाली जो नर्व होती है, मसल्स के अंदर जो नर्व पाई जाती है वो लास्ट में क्या कैसी रहती है, फ्री रहती है, उन्हें क्या बोलते हैं, फ्री नर्व एंडिंग्स बोलते हैं। मसल्स के अंदर जो नर्व पाई जाती है वो उनका जो लास्ट वाला भाग रहता है, एंड वाला जो पार्ट रहता है वो फ्री रहता है, मुक्त रहता है, उसे ही हम क्या बोलते हैं, फ्री नर्व एंडिंग्स बोलते हैं। ये जो एंडिंग्स होती है क्या काम करती है, आंतरिक उद्दीपनों को ग्रहण करती है, स्टिमुल जो होते हैं उनको ग्रहण करती है आंतरिक, और इसकी वजह से क्या काम होता है, मसल्स के अंदर कॉन्ट्रैक्शन होता है, संकुचन की क्रिया होती है। मसल के अंदर कॉन्ट्रैक्शन की जो क्रिया होती है वो किसकी वजह से होती है, इन फ्री नर्व एंडिंग्स की वजह से होती है। तो सात प्रकार के सेंसरी ऑर्गन पाए जाते हैं। पहले हमने पढ़ा लेटरल ओसिलाई, उसके बाद हमने देखा ये एंटीरियर पिगमेंट स्पॉट, इसे सेरिब्रल आई भी बोलते हैं, और अगला इनफंडिबुलर ऑर्गन, फिर हमने देखा कोलिकर्स की पीठ, उसके बाद में हमने देखा हैशचेक ग्रूव, हैशचेक ग्रूव के बाद में हमने देखा सेंसरी सेल या सेंस, पेपिली, और पेपिली के बाद में फ्री नर्व एंडिंग्स। तो यहाँ पे जो सेंसरी ऑर्गन है वो कंप्लीट हो जाता है। अगले लेक्चर में हम इसके जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसके बारे में पढ़ेंगे। सिर्फ उसका स्ट्रक्चरल पार्ट हमारे सिलेबस के अंदर है, तो उसका स्ट्रक्चरल पार्ट हम देखेंगे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का। Thank you.